हेलो नमस्कार, खमागानी, जय श्री राम। Sanskar Classes में आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, लाडले बच्चों, तैयार हो जाएं आपके आने वाली एग्जाम BSTC 2023 के लिए, क्योंकि आज हम आप लोगों के लिए 25 शानदार क्वेश्चन कराने वाले हैं जो आपके आने वाली एग्जाम में हूबहू देखने को मिल जाएंगे। और यकीन मानिए 25 का मतलब समझ रहे हो ना आप, मतलब 25 में से आप लोगों ने 20 क्वेश्चनों का आंसर सही दे दिया तो आपका सिलेक्शन श्योर है। तो चलते हैं, मुलाकात करते हैं 25 क्वेश्चनों से। पहला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी पठार जाना जाता है लसाडिया का, उड़िया का, बोराट का, हाड़ौती का। तो लाडलो राइट आंसर क्या होगा? हाड़ौती, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखो, अरावली पर्वत पर सामान्यतः किस फसल की खेती की जाती है? ज्वार की, बाजरे की, मक्का की, जौ की। अरावली पर्वत पर, अरावली पर्वत की अगर लंबाई के बारे में पूछ लिया जाए, लंबाई ठीक है, लंबाई के बारे में पूछ लिया जाए, टोटल लंबाई तो छह सौ बानवे किलोमीटर की, ठीक है, राजस्थान के अंदर 550 किलोमीटर की, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा इसका? बिल्कुल मक्का आपका बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिएगा, अरावली पर्वत की सबसे अधिक ऊंचाई किस जिले में है? सिरोही में, अजमेर में, अलवर में, डूंगरपुर में। बताओ भाई जल्दी। सबसे अधिक सिरोही के अंदर है, ठीक है, माउंट आबू सिरोही कितनी है भाई? 1722 की है ना, 1722 की होगी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, देखिए कौन सा पर्वत राजस्थान दो प्रमुख भागों में विभाजित करता है? हिमालय पर्वत, विंध्य पर्वत होगा, नीलगिरी पर्वत होगा, अरावली पर्वत होगा। जल्दी बताओ भाई। ये अरावली पर्वत आपका राइट आंसर होगा, आपका ऑप्शन नंबर डी अरावली पर्वत। अगला देखो, देखिए मेरवाड़ा की पहाड़ियों का सर्वोच्च शिखर है, एस राणा होगा, गुरु शिखर होगा, हर्ष पर्वत होगा, तारागढ़ होगा। मेरवाड़ा की पहाड़ियों का जो सर्वोच्च शिखर है ना, कौन सा होगा? तारागढ़ का। तारागढ़ दो जगह पड़ते हैं, एक बूंदी के अंदर, एक अजमेर के अंदर। अगला देखो, देखिए मरुस्थलीय विकास कार्यक्रम में केंद्र और राज्य के वित्तीय, याद कर लेना आपका, देखिए अंशदानों को अनुपात है, बताओ इसके बारे में। राइट आंसर क्या होगा? देखिए पिछहत्तर पॉइंट पच्चीस, option number A right answer लगा लेना, पिछहत्तर पॉइंट पच्चीस। ओहो क्वेश्चन तो बड़ा गजब का आया भाई। मावट क्या है? अरे लाडलो मावट क्या होती है? अरे शीत ऋतु में चक्रवातों में होने वाली जो वर्षा होती है ना, उसे मावट कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखो, राजस्थान के भूभाग क्षेत्रफल का कितना भाग रेगिस्तान है? लगभग एक चौथा, लगभग एक तिहाई, लगभग आधा, लगभग दो तिहाई।
आंसर देख लेना है, लगभग दो तिहाई, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखो, राजस्थान का प्रमुख जल विभाजक है, प्रमुख जल विभाजक है अरावली की पहाड़ियां, बूंदी की पहाड़ियां, अलवर की पहाड़ियां, मकुंद्रा की पहाड़ियां। जल्दी बताओ भाई, इसका आंसर होगा आपका अरावली की पहाड़ियां, option number A right answer होगा आपका अरावली की पहाड़ियां। अगला देखो, देखिए गोदबाड़ प्रदेश राजस्थान के किस बृहत भूभाग आकृति विभाग का भाग है? पूर्वी मैदानी प्रदेश, पश्चिमी शुष्क होगा, हाड़ौती पठार होगा, घग्गर का मैदान होगा। आंसर क्या होगा आपका? देखिए पश्चिमी शुष्क प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट आंसर होगा। अगला देखो, राजस्थान में थार मरुस्थल से प्रभावित क्षेत्रफल व जनसंख्या का प्रतिशत कितना? बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। सबसे पहले आंसर कौन बताएगा? कमेंट जरूर करते रहें, ये चीज आपको मैं बता ही देता हूँ। राइट आंसर क्या होगा आपका? क्षेत्रफल इकसठ प्रतिशत और चालीस प्रतिशत जनसंख्या, ठीक है। बी बिल्कुल सही होगा आपका, option number B right answer होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मेसा का पठार कहां पर स्थित है? कमेंट भी करते रहें। मेसा का पठार कहां पर स्थित होगा? चित्तौड़गढ़ में, या हो जाएगा आपका प्रतापगढ़ में, भीलवाड़ा में, या हो जाएगा कोटा के अंदर। मेसा का पठार कहां पर स्थित है? ये होगा आपका चित्तौड़गढ़ के अंदर। Option number A right answer लगा लेना, चित्तौड़गढ़। अगला देखो, देखिए सपोटरा की पहाड़ियां कहां पर स्थित है? राइट आंसर बताओ भाई। अलवर में होगी, भरतपुर में होगी, करौली में होगी, सवाई माधोपुर के अंदर होगी। सपोटरा की पहाड़ियां कहां पर स्थित होंगी? राइट आंसर देखो जल्दी जल्दी। तो देखिए सपोटरा की पहाड़ियां ये होंगी आपकी भरतपुर के अंदर। कहां पर है? भरतपुर के अंदर है क्या नहीं? सपोटरा की पहाड़ियां तो करौली के अंदर होगी ना शायद। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही कर लेना। अगला क्वेश्चन देखो भाई, चलिए इसमें सवाई माधोपुर, अच्छा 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 दोबारा देखो, दोबारा देखो इसका। सपोटरा की पहाड़ी है ना, ये सवाई माधोपुर में होगी, my mistake, option number D बिल्कुल सही करना। अगला देखो, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहां पर स्थित है? जोधपुर में, बीकानेर में, जैसलमेर में, बाड़मेर में। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान ये कहां पर होगा? ये कहां पर हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका बीकानेर के अंदर, ठीक है। ऑप्शन नंबर राइट आंसर होगा आपका बीकानेर, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखो, देखिए 21 जून को सूर्य की किरणें किस जिले में सीधी पड़ती हैं? गंगानगर में, जयपुर में, बांसवाड़ा में या अलवर में? राइट आंसर देखो, बांसवाड़ा आपका बिल्कुल सही होगा, सौ द्वीपों के क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। अगला देखो जल्दी, देखिए आड़ा वाला पर्वत राज्य के कौन से जिले में है? बहुत ही शानदार है भाई। देखिए आड़ा वाला पर्वत के बारे में पूछा गया है, सिरोही होगा, जयपुर होगा, उदयपुर होगा, बूंदी होगा। आड़ा वाला पर्वत राज्य के कौन से जिले में है? बताओ जल्दी जल्दी। ये बूंदी के अंदर है। कहां पर है लाडलो? ये बूंदी के अंदर है। अगला देखो, लूनी का उत्तरीय क्षेत्र कहलाता है, बताओ जल्दी जल्दी। लूनी का उत्तरीय क्षेत्र थाली होगा, धारियन होगा, रोही होगा, मेजा होगा। लूनी का उत्तरीय जो क्षेत्र होगा इसके बारे में आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसका? थाली इज द राइट आंसर होगा आपका, थाली। ठीक है, सही कर लेना आपको, थाली है जो। अगला देखो, मकुंद्रा की पहाड़ियां राज्य के किन किन जिलों में फैली है? मकुंद्रा की पहाड़ियां देखिए कोटा के अंदर है और आपकी झालावाड़ के अंदर है। कहाँ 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 पर है मकुंद्रा की पहाड़ियां? कोटा और झालावाड़, है ना। चलो अगला देखो, राजस्थान के रेतीले शुष्क मैदानों में कौन सा क्षेत्र जहां आधार चट्टानें यानी कि शहद पर, याद कर लेना आपका अन देखिए अनावृत है, अनावृत होगा। देखिए ये होगा बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित अरावली की चोटियों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिएगा। अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो देखिए गोगुंदा होगा, सज्जनगढ़ होगा, ऋषिकेश होगा और भानगढ़ होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही कर लेना, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन ये देखो भाई ना, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, उस इसका आंसर होगा ऋषिकेश, सज्जनगढ़, गोगुंदा और भानगढ़, ठीक है। Option number D right answer करना, sorry my mistake, option number D. अगला देखो भाई, भारत के मरुस्थलीकरण एवं देखिए भू अन्वयन, याद कर लेना आपका एटलस इसरो 2007 के अनुसार राजस्थान में मरुस्थलीकरण से प्रभावित क्षेत्र हैं। मरुस्थलीकरण से जो प्रभावित क्षेत्र है ना वो होंगे आपके सड़सठ प्रतिशत। कितने प्रतिशत? सड़सठ प्रतिशत है। Option number B right answer हो जाएगा। अगला देखिएगा, सूची वन को सूची टू से मिलाइएगा लाडलो, है ना। इसमें आपका अरावली होगा और इसमें जिला हो जाएगा। क्या होगा आपका? अरावली और जिला, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले अच्छा ये मिलान करने वाला है, हम आपको मिलान कर कर बता देते हैं। रघुनाथ गढ़ का संबंध किससे हो जाएगा? रघुनाथ गढ़ का हो जाएगा आपका सीकर से। शेर का संबंध किससे हो जाएगा? शेर का लाडलो ये सिरोही से हो जाएगा। जरगा का संबंध किससे हो जाएगा आपका? उदयपुर से, और जयगढ़ का जयपुर से, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी देख लें, ये देखो, राजस्थान में मरुस्थल का विकास किस दिशा में हो रहा है? मरुस्थल का विकास किस दिशा के अंदर हो रहा है? पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण, पश्चिम से पूर्व या दक्षिण से उत्तर? आंसर देख लो भाई, पश्चिम से पूर्व, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा आपका, पश्चिम से पूर्व। अगला क्वेश्चन ये देखो भाई, देखिए 25 का क्वेश्चन है, सन उन्नीस सत्रह सौ तीस में राजस्थान के जोधपुर जिले में खेजडली आंदोलन किसने किया था? खेजडली जो आंदोलन किया गया था ये वन रक्षण के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा आपका, वन रक्षण के लिए इज द राइट आंसर, ठीक है लाड लो। ये आपके 25 क्वेश्चन हो गए। अब आप लोगों का क्वेश्चन है, ये आप लोग ध्यानपूर्वक देखकर हमें कमेंट करके बताना।
कौन सा भौगोलिक प्रदेश राजस्थान की जीवन रेखा कहलाता है? अर्ध शुष्क होगा, अरावली पहाड़ी होगा, हड़ौती पठार होगा, पूर्वी मैदान होगा। इसका आंसर आपको कमेंट सेशन में जरूर बताना क्लास खत्म होने के बाद, ठीक है। और हाँ, क्लास कैसी लगी है आप लोगों को, अच्छा करता हूँ कि सही लगी होगी तो लाइक भी करना है, सब्सक्राइब भी करना है, शेयर भी करना है और सभी को आना। और ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है, इसमें भी आप लोगों को जुड़ जाना है, जिससे कि आपके लिए बेनिफिट हो जाना है, ठीक है। तो थैंक यू, धन्यवाद आपके लिए, बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत शुक्रिया।